नमस्कार, ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम हल्का हलचल और इस प्रोग्राम में हम आपको हल्के में लाइव लेकर जाते हैं और बताते हैं क्या कुछ खास होने वाला है आज आपके हल्के में। तो इसी के साथ हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं प्रवीण पलवल से, जगदीश कालावली से और ओपी चंडीगढ़ से। प्रवीण, क्या कुछ आज खास होने वाला है आपके हल्के में?
जी अनाया, बता देता हूँ सबसे पहले कि पलवल जिले के लिए बहुत बड़ी सौगात खुशखबरी मिलने वाली है कि पलवल जिला स्वास्थ्य विभाग में अब यानी कहें कि जिला नागरिक अस्पताल में क्रिटिकल केयर सेंटर की अब कार्रवाई शुरू हो गई है। ऊपर से आदेश आ गया कि क्रिटिकल केयर सेंटर जिसकी तमाम पलवल के लोग हैं जो लंबे समय से परेशान चले आ रहे थे, जिसकी मांग भी चली आ रही थी, तो उसको लेकर क्रिटिकल केयर सेंटर की अब यह कार्रवाई शुरू हो गई है। और सबसे बड़ी बात है कि जो PWD है उसको भी पूरा आदेश जारी कर दिए गए कि वो मौके पर जाएं और वहां पर देखें कि कहाँ बिल्डिंग बननी है, किस तरह से बननी है, कितने समय में बननी है। तमाम इन चीज़ों को लेकर अब यहाँ पर निर्माण प्रक्रिया जो है वो भी शुरू कर दी जाएगी, जिसको लेकर पलवल जिले के लोगों को अब नागरिक अस्पताल में जो बहुत लंबे समय से दिक्कत आ रही है, यूं तो अभी तक काफ़ी चीज़ों की यहाँ पर मांग है वो भी अभी तक पूरी नहीं हो पा रही है। लोगों की मांग है कि यहाँ पे हृदय का कोई भी एक OPD नहीं है, तो उसको लेकर भी लोग बेहद परेशान है कि यहाँ जिला स्तर पे अस्पताल तो है लेकिन ये तमाम सुविधाएं अभी तक नहीं है, क्योंकि लगातार बड़ी बड़ी दुर्घटनाएं हो रही हैं। दुर्घटनाओं के कारण जब स्थिति बड़ी गंभीर होती है तो पलवल नागरिक अस्पताल में लाने के बाद उसे नज़दीक के नूह क्षेत्र में वहाँ नल्लड़ में जो है मेडिकल सेंटर भी है और एक बहुत बड़ा अस्पताल वहाँ ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो उस समय कहीं ना कहीं काफ़ी जो मरीज है उनको, तीमारदार है उनको काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो अब एक काफ़ी अच्छी सौगात मिलने जा रही है। वहीं एक चीज़ और बता देते हैं कि जो अपना DME और KMP का जो मार्ग है, जो यहाँ से कुंडली मानेसर पलवल वाला मार्ग है और दिल्ली बड़ोदरा वाला मार्ग है, उस पर काफ़ी समय से आसपास के क्षेत्रों के जो कि 3 विधानसभा क्षेत्र में जो लगता है वहाँ के किसान लगातार 38 दिनों से लगातार अपनी एक मांग लेकर बैठे थे कि यहाँ पर कट दिया जाए उतार और चढ़ाव का, जिसको लेकर किसान काफी लंबे समय से यहाँ मांग कर रहे थे। लेकिन अब जो हथीन क्षेत्र के विधायक है प्रवीण डागर की एक अथक प्रयास और मेहनत के द्वारा स्थानीय किसानों के साथ मिलकर इस मांग को केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्ण पाल गुर्जर से जब मांग करी तो कृष्ण पाल गुर्जर की ओर से इस मांग को आगे बढ़ाते हुए अपना केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से मुलाकात करी। उनसे प्रस्ताव रखा गया कि इस मांग को पूरा कीजिए, क्योंकि किसान बेहद परेशान है, उनको आवाजाही के लिए काफी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। तो इसको लेकर ये मांग पूरी कर दी कि अब किसान जो लगभग 38 दिनों से लगातार धरने पर बैठे थे वो धरना भी अब उठ गया है और उनकी जो आश्वासन दिया था वो आश्वासन भी अब पूरा हो गया और वहां पर वो कार्रवाई प्रक्रिया शुरू हो गई है कि यहाँ पर बहुत जल्द अब कट लगभग लगभग 3 महीने के अंदर जो समय रखा है कि इस प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा।
और लगभग काफी कई करोड़ों का इसमें खर्चा भी आना, तो उसको लेकर अब किसानों को इस कट से राहत मिलती नजर आ रही है। किसान कह रहे हैं कि वह बेहद परेशान थे, अपनी फसल को अन्य स्थानों पर ले जाने के लिए उन्हें काफी लंबा चक्कर काटना पड़ता था, बेहद परेशान चल रहे थे। लेकिन इस कट से अब आने वाले समय में तमाम जो आसपास के 80 गांव जो क्षेत्र पड़ते हैं वो उनके तमाम किसान या धरने पर बैठे थे, उन्हें अब काफी राहत मिलती नजर आ रही है। जी अनाया।
जी इसी साथ जगदीश आपके पास आएंगे, क्या कुछ कल पलवल में आज खास होने वाला है और क्या कुछ खास खबर? माफ कीजिएगा, कालावाली से।
सबसे पहले कालावाली की बात करें तो कालावाली किसानों की एक महापंचायत होगी जिसमें राष्ट्रीय लेवल के जो किसान नेता है वह कालावाली आएंगे और 13 तारीख को जो दिल्ली चलो अभियान के तहत जो एक बड़ा फैसला आज कालावाली में किसान महापंचायत में लिया जाएगा।
जी
वहीं अगर बात करें पुलिस की तो पुलिस कप्तान की ओर से 4 कंपनियों को जो है ट्रेनिंग दी जा रही है। कहीं ना कहीं किसान आंदोलन से देखकर जोड़ा जा रहा है, लेकिन पुलिस सूत्र कहते हैं कि ऐसा नहीं है। उधर भी जो उधर भी लोग हैं, जो कहें दंगा फैलाने वाले लोग हैं, उनसे निपटने के लिए पुलिस अपनी तैयारी कर चुकी है। कहीं ना कहीं अगर बात की जाए, क्यास लगाए जा रहे हैं कि पंजाब से जो है हजारों की संख्या में किसान कालावाली बॉर्डर से होते हुए, सिरसा से होते हुए दिल्ली पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही है। भाई अगर पटवारियों की बात की जाए तो पटवारी जो लंबे समय से हड़ताल पर बैठे थे उनकी ओर से कल ऐलान कर दिया गया था कि डिप्टी सीएम के कार्यालय का घेराव किया जाएगा, लेकिन कल जो मुख्य सचिव आर के खुल्लर से बात पटवारी जो नेता थे उनकी बात हुई तो उसको लेकर कहीं ना कहीं आज जो है मुख्यमंत्री का घेराव करना था, कार्यालय का घेराव करना था, उसको लेकर कहीं रोक दिया है। आज जो है पटवारियों की वार्तालाप जो है आज सुबह अभी होने वाली, अब थोड़ी देर में होने वाली है, उसको लेकर कहीं ना कहीं क्यास लगाए जा रहे हैं कि पटवारियों की जो हड़ताल है वह समाप्त होने जा रही है। भाई अगर बात की जाए, अगर हरियाणा गुरुद्वारा प्रबंधक सिख कमेटी के चुनावों की घोषणा कर दी गई है, उसको लेकर पंजाबी समुदाय के, सिख समुदाय के लोग हैं उनमें काफी उत्साह है जो देखने को मिल रहा है। और जो चर्चाएं वोटों में खड़े होने की, अगर गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के जो प्रचारक है बलजीत सिंह दादूवाल, तो उनको प्रधान बनाने की जो कवायद है वो शुरू कर दी गई है। वही अगर बात की जाए सिरसा पुलिस के, तो गांव बेगू में बीते दिनों ब्लाइंड मर्डर को लेकर सीआईए पुलिस को काफी बड़ी जो है सफलता जो मिली है, कहीं ना कहीं कातिल तक पुलिस पहुंच चुकी है। और आज जो है 11 से 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस पुलिस की ओर से की जाएगी। भैया आम आदमी पार्टी की बात की जाए तो आम आदमी पार्टी की ओर से भी आज सिरसा में बेरोजगारी को लेकर कहीं ना कहीं प्रेस वार्ता है जो की जाएगी, सरकार को घेरने का काम किया जाएगा। जी नया।
जी ओपीसी साथ आपके पास आएंगे, क्या कुछ खास खबरें कल से सामने आ रही है चंडीगढ़ से और क्या कुछ खास आज होने वाला है?
अगर हम आज चंडीगढ़ की बात करें तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल जो है दो बैठकें लेंगे। पहली बैठक शाम को 4 बजे हरियाणा गृह विभाग की होगी और 5 बजे परिवार पहचान पत्र को लेकर एक जो है बैठक होनी है। वहीं अगर अब से कुछ देर बाद करीबन 1 घंटे के बाद 8:30 बजे मुख्यमंत्री मनोहर लाल हरियाणा विधायक दल की एक बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लेंगे। इस बैठक में जो है हरियाणा बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष नायब सैनी और सभी विधायक जो है हिस्सा लेंगे। बैठक में बजट, लोकसभा चुनाव और हरियाणा के जितने भी मुख्य बातें हैं, मुख्य समस्याएं हैं या विधायकों की जो भी डिमांड्स है, उन सभी पर विस्तार से चर्चा होगी। साथ ही 20 फरवरी से जो हरियाणा विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो रहा है उसको लेकर भी जो है कहीं ना कहीं रणनीति बनाने पर विचार किया जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से कल हरियाणा में विपक्षी कांग्रेस की बैठक हुई है और उस बैठक में जिस तरीके से सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की बात कही है, तो आज विधायकों को भी जो है अपनी तैयारी करने की जो है बात कर जाएगी। वहीं अगर कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता की तरफ से आज जो है चंडीगढ़ में एक मसले के ऊपर जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी। वहीं अगर हरियाणा में राज्यसभा चुनाव की बात करें तो आज से जो है वो नॉमिनेशन का जो काम शुरू हो जाएगा, जो 15 फरवरी तक चलेगा। 16 फरवरी को नामांकन पत्र की जो है वो जांच की जाएगी और 20 फरवरी को नामांकन पत्र वापस ले जा सकते हैं। अगर जरूरत पड़ी तो मतदान भी जो है बुलाया जा सकता है। हालांकि हरियाणा में एक ही सीट है और सबसे ज्यादा जो विधायक करीबन सत्ता पक्ष में करीबन 56 से 57 के आसपास के जो विधायक है वो वर्तमान में सत्ता पक्ष में हैं। तो ऐसे में एक सर्वसम्मति से जो है चुनाव होता दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर दूसरी पार्टी अपना सदस्य उतारती, अपना प्रत्याशी उतारती तो चुनाव जरूर होंगे। लेकिन अब देखने वाली बात यह रहेगी कि हरियाणा में बीजेपी जो है किस को अपना प्रत्याशी बनाकर राज्यसभा में उतारते हैं, क्योंकि हरियाणा से जो है कुछ बड़े नाम सामने आ रहे हैं, जिसमें जो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा है उनके भी चुनाव लड़ने की बात सामने आ रही है। वहीं पूर्व वित्त मंत्री कैप्टन अभिमन्यु की बात करें तो वो भी दौड़ में बताए जा रहे हैं। वहीं हरियाणा बीजेपी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला जो मुख्यमंत्री के काफी करीबी माने जाते हैं, उनके के भी राज्यसभा जाने की चर्चा है, क्योंकि ये दोनों नेता पिछले विधानसभा चुनाव में जो है अपने अपने हलकों से चुनाव हार गए थे और उसके बाद से ये कहीं ना कहीं इनको एडजस्ट करने की बात करी। लेकिन अब देखने वाली बात ये होती है कि ये लोग विधानसभा चुनाव लड़ते हैं या फिर ये राज्यसभा में जाते हैं। जी अनाया।
जी बिल्कुल, समय की पाबंदी होने से यही इस कार्यक्रम को समाप्त करना होगा। आप सभी का बहुत धन्यवाद हमें सारी जानकारी हमारे दर्शकों को अपडेट कराने के लिए। तो अभी कालावाली, पलवल और चंडीगढ़ से आपने खास हलचल सुनी, क्या कुछ खास होने वाला है। तो फिलहाल इस कार्यक्रम को यहीं करेंगे समाप्त। आपसे लेंगे विदा। नमस्कार।